Hello guys, welcome to my YouTube channel. तो कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। देखिए दोस्तों, बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। CISF constable fire की बहुत बड़ी वैकेंसी आई है। तो अगर आप लोग मेरे चैनल से नहीं जुड़े हैं तो पहले जुड़ जाइए। देखिए यहाँ दोस्तों हर एक एग्ज़ाम का अपडेट आपको टाइमली मिलते रहता है, कौन सा वैकेंसी आया, कौन सा नहीं आया, किसमें क्या चेंजेज हुए, कब करेक्शन का डेट आया, सारा डिटेल, चाहे वो स्टेट के कोई स्टेट का एग्ज़ाम हो या नेशनल लेवल पे एग्ज़ाम हो, चाहे डिफेंस का एग्ज़ाम हो, सारी चीज़ का आपको अपडेट यहाँ पे मिलता रहता है। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। चलिए देखते हैं क्या अपडेट है दोस्तों। देखिए CISF constable fire vacancy ग्यारह सौ उनचास पदों पर इसकी रिक्रूटमेंट होने जा रही है, जिसका योग्यता यानी एलिजिबिलिटी क्या रखा गया, ट्वेल्थ पास। अगर आप लोग ट्वेल्थ पास हैं तो ये आपके लिए अच्छा अपॉर्चुनिटी है। चलिए पहले पूरी नोटिफिकेशन को देखते हैं। इसके लिए हमें चलना पड़ेगा इसके ओरिजिनल वेबसाइट पे, तो चलिए चलते हैं। देखिए दोस्तों, CISF का ओरिजिनल साइट मैंने खोल रखा है। देखिए CISF, देखिए C I S F dot G O V dot in, आपको इसी साइट पे आके अप्लाई करना पड़ेगा। सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको दिखाते हैं, ठीक है। और यहाँ नोटिस बोर्ड में देखिएगा तो यहाँ पे ही आ जाएगा। देखिए, तो चलिए इसका पहले नोटिफिकेशन देखते हैं क्या है। देखिए रिक्रूटमेंट ऑफ CONSTABLE FIRE 2021, ठीक है। देखिए रिक्रूटमेंट ऑफ 2000, ये चेंज होते रहता है, पूरा स्क्रॉल ऑल करके आपको नीचे जाना पड़ेगा। देखिए यहाँ से पूरा कीजिएगा। चलिए मैंने खोल रखा है पहले से। देखिए सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स, ठीक है, रिक्रूटमेंट ऑफ CONSTABLE या FIRE, ठीक है, मेल 2021, ये मेल के लिए है। सबसे बड़ी बात कि इसमें फीमेल कैंडिडेट अप्लाई नहीं कर सकती। देखिए डेट ऑफ एप्लीकेशन कब है, आज से ही है। देखिए आज उनतीस है, उनतीस एक दो हज़ार बाईस से चार मार्च दो हज़ार बाईस, चार तीन दो हज़ार बाईस अप टू अप पाँच पी एम, पाँच पी एम तक, चार तीन दो हज़ार बाईस तक अप्लाई कर सकते हैं आप। देखिए और टोटल नोटिफिकेशन चलिए आपको दिखाते हैं क्या क्या है नहीं है, तब आपको पता लगेगा। देखिए ये लेवल थ्री कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बताते चलते हैं, ऐसे पूरा एप्लीकेशन आपको बताएंगे तो बहुत लंबा टाइम होगा, पर के इसमें जो जो इम्पोर्टेंट चीज़ लग रहा है वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ, ठीक है। ये लेवल थ्री की जॉब है और आपकी सैलरी अच्छी खासी होने वाली है। देखिए लेवल थ्री में आपको इन हैंड कम से कम बत्तीस तैंतीस हज़ार, तैंतीस हज़ार ले लीजिए, तैंतीस हज़ार पर मंथ आपको सब डिडक्शन होके आपको मिलेगा इन हैंड, ठीक है। काफ़ी बढ़िया जॉब है दोस्तों। और आगे देखते हैं कितना कितना किस स्टेट में क्या क्या वैकेंसी है। देखिए वही है कि देखिए फिजिकल फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट भी होगा इसमें, ठीक है, और रिटन टेस्ट होगा ओएमआर या कंप्यूटर बेस्ड सीबीटी, ठीक है। इसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, फिर मेडिकल एग्जामिनेशन, ठीक है। और चलिए नीचे देखते हैं और क्या है। देखिए अप्लीकेशन जो होगा, इंपॉर्टेंट चीज़ बता दें आपको, अप्लीकेशन जो होगा ऑनलाइन मोड में होगा, यहीं से जाके आपको अप्लाई करना पड़ेगा। और इसमें क्या क्या होगा तो आपको ऊपर भी बताएं, पेट फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट, ठीक है, या फिर पीएसटी यानी फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट, और रिटन एग्जामिनेशन होगा, ठीक है, सीबीटी टू ऑनलाइन मोड में होगा। इसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, इसके बाद मेडिकल होगा, इसके बाद फिर आपका ज्वाइनिंग होगा, ठीक है। इंग्लिश और हिंदी लैंग्वेज में, दो ही लैंग्वेज में होगा। जो सी बी टी टू होगा वो दो ही लैंग्वेज होगा, हिंदी या इंग्लिश या हिंदी, ठीक है। और चलिए ये सब वैसे ही है। अब नीचे देखते हैं और क्या क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है। देखिए अब वैकेंसी देखिए दोस्तों, देखिए पे स्केल तो मैंने बता चुका कि लेवल थ्री का जॉब है, ठीक है। और candidate must be citizen of India. Vacancy detail आप देखिए, वैकेंसी डिटेल आपको देखिए दोस्तों, अंडमान एंड निकोबार में, ठीक है, जीरो वैकेंसी है। आंध्र प्रदेश में अट्ठाईस वैकेंसी टोटल, अरुणाचल प्रदेश में इक्यावन वैकेंसी, अरुणाचल प्रदेश में नाइन वैकेंसी, आसाम में एक सौ तीन वैकेंसी, बिहार में अंठावन वैकेंसी, फिर पैंसठ वैकेंसी, ठीक है। इस टाइप करके है, मतलब इंटायर स्टेट, नक्सल स्टेट, हर एक हर एक तरह का है, ठीक है। इसी तरह सारे स्टेट का देख लीजिए किस स्टेट में कितना वैकेंसी। और ये आपको बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है दोस्तों, आपके होम टाउन मतलब होम स्टेट में भी आपका पोस्टिंग मिल सकता है यहाँ से, ठीक है, अगर आप लोग सेलेक्ट होते हैं तो। तो आगे का नोटिफिकेशन देखते हैं क्या है। देखिए देखिए ये सब टोटल वैकेंसी, और टोटल वैकेंसी मैंने कितना आपको बताया था, ग्यारह सौ उनचास, टोटल ग्यारह सौ उनचास है। ये सब कैटेगरी वाइज है, देख लीजिएगा, ये सब जिस कैटेगरी से बिलोंग बिलोंग करते होंगे आप लोग। अब आगे देखिए, और देखिए दोस्तों टेन परसेंट वैकेंसी जो है रिजर्व है एक्स सर्विसमैन के लिए, ठीक है। ये है जो जो चीज़ इंपॉर्टेंट लग रहा है वो मैं आपको बता दे, दे रहा हूँ। बाकी इसका लिंक मैं नोटिफिकेशन का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से आप लोग प्रॉपर चेक कर सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं क्या है। देखिए अब आते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पे, ये आपके लिए इम्पोर्टेंट है, ठीक है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, ट्वेल्थ, ट्वेल्थ क्लास या इक्विवेलेंट, ठीक है। Recognised board with science subject. एक चीज़ इंपॉर्टेंट कीजिएगा दोस्तों, ट्वेल्थ जो आपका होना चाहिए ना वो साइंस बैकग्राउंड से होना चाहिए, साफ लिखा है, ठीक है। और ज-, जब तक क्लोजिंग डेट है तब तक आपका ट्वेल्थ हो जाना चाहिए। ट्वेल्थ अपेयरिंग वाले अभी तो नहीं अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि उनका रिजल्ट जून में आना चाहिए। और यहाँ जब तक अप्लाई यानी मार्च तक अगर आपका रिजल्ट आ जाता है, ठीक है, बोर्ड एग्जाम का, तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। एज लिमिट देखिए अठारह से तेईस ईयर होना चाहिए, ठीक है। कब से? ये चार तीन दो हज़ार इक्कीस, ठीक है, चार तीन दो हज़ार इक्कीस तक आपका एज अठारह से तेईस ईयर के बीच में होना चाहिए, ठीक है। और चलिए आगे देखते हैं। और इसमें एज में छूट है, एस सी एस टी को फाइव ईयर, ओ बी सी को थ्री ईयर, एक्स सर्विसमैन को थ्री ईयर। और उन्नीस सौ चौरासी का जो राइट्स हुआ था उसमें कोई विक्टम है तो उसके लिए अनरिजर्व के लिए पाँच साल, ओबीसी के लिए आठ साल, एस टी एस सी के लिए दस साल, इतना है। चलिए और आगे देखते हैं आगे क्या है, और कुछ इम्पोर्टेंट होता है तो मैं बताता हूँ आपको। देखिए फिजिकल स्टैंडर्ड क्या होना चाहिए, यहाँ पे दिया है। फिजिकल स्टैंडर्ड हाइट आपका 170 सेंटीमीटर होना चाहिए, चेस्ट आपका क्या होना चाहिए 80 से पचासी, मिनिमम एक्सपेंशन यानी बिना फुलाए हुए और फुला के पाँच सेंटीमीटर का गैप होना चाहिए उसमें, ठीक है। और इसमें हाइट में छूट भी दी गई है, देखिए किनको किनको छूट दी गई है, यहाँ पे लिखा हुआ है जो हिली एरिया से आते हैं, ठीक है, जैसे गढ़वाल हो गया, हिमाचल प्रदेश हो गया, ठीक है, उनके लिए इन्होंने हाइट 165 सेंटीमीटर रखा है। देखिए डोगरा हो गया, ठीक है, मराठा मराठा हो गया, और इसी तरह मतलब दिया लद्दाख रीजन के हो गया, कश्मीर वैली का हो गया कोई, तो उसके लिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर हाइट होना चाहिए। और चेस्ट का रिक्वायरमेंट अठहत्तर से तिरासी, पाँच सेंटीमीटर वही एक्सपेंशन के बाद, ठीक है। और ये दिया है कि इसमें इम्पोर्टेंट करके गोरखा के बारे में दिया है, क्या कहाँ का होना चाहिए, क्या क्या होना चाहिए, ठीक है। और कैंडिडेट बिलोंगिंग टू ट्राइबल्स, जो कोई ट्राइब से आता है, ठीक है, मीजो और नागा इंक्लूडिंग मिजो और नागा, ठीक है, उसका हाइट 162.5 सेंटीमीटर होना चाहिए और चेस्ट देख लीजिए 77 से बेरासी सेंटीमीटर। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं, आगे कुछ और आगे क्या है। ये सारा नोटिफिकेशन आपको डिटेल में बता रहे हैं, ठीक है। अगर आप लोग हमारे चैनल से नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइए। देखिए वेट का कोई फिक्स नहीं है, ठीक है। मेडिकल स्टैंडर्ड, मेडिकल स्टैंडर्ड तो वो अलग से होता है, ठीक है। देखिए और एक चीज़ टैटू के बारे में दिया गया है, ठीक है। देखिए टैटू जो पहला पॉइंट जो बोला है ना कि अगर रिलीजियस टैटू है, ठीक है, रिलीजियस सिंबल है, फिगर है, name follow Indian army are to be permitted, वो परमिटेड है टैटू, ठीक है। रिलीजियस है, जैसे कोई इस भगवान का आपने कुछ कर लिया या कुछ ओम वगैरह रिलीजियस सिंबल कर लिया तो वो परमिटेड है, ठीक है। और ये सब दिया है कि लोकेशन क्या होना चाहिए, कहाँ अलाउड है कहाँ नहीं है, ठीक है। और क्या ये सब सारा दिया है, ये सब देख लीजिएगा। वैसे जो भी सेना सब में जाना चाहता है वो तो टैटू नहीं ही बनवाता है, आपको तो पता ही होगा, फिर भी ये सब पॉइंट आप लोग देख लीजिएगा। अब चलिए आगे देखते हैं क्या है। ये सब वही है, ये सब उतना इम्पोर्टेंट नहीं है। अब देखिए अप्लाई के बारे में बताया गया है, तो सबसे पहले जाना है वहाँ पे, नीचे दिखाया गया है कैसे अप्लाई करना है। सबसे पहले ओरिजिनल साइट पे जाना है, वहाँ पे वन टाइम रजिस्ट्रेशन होगा, इसके बाद अप्ली लॉगिन पासवर्ड मांगेगा, फिर एप्लीकेशन फॉर्म आएगा, फिर उसको फिलअप करके और सबमिट करना और पेमेंट कर देना, ठीक है, ऐसा है। और देखिए अपलोडिंग ऑफ फोटोग्राफ, ये सब थोड़ा सा इम्पोर्टेंट होता है कि फोटोग्राफ कैसा चाहिए। देखिए देखिए नोट मोर देन यहाँ पे थ्री मंथ, थ्री मंथ से ज़्यादा ओल्ड नहीं होना चाहिए। Date of publication of this notification, मतलब जब नोटिफिकेशन निकला है, यानी 28 को शायद निकला है, तो उसके मतलब तीन मंथ पुराना नहीं होना चाहिए उस डेट से। और ये रिजोल्यूशन दिया है कि कितना से कितना केबी के बीच में अपलोड करना है, तो 20 से 50 केबी के बीच में अपलोड करना है। द फोटोग्राफ शुड अबाउट, ये डायमेंशन दिया है 3.5 सेंटीमीटर विथ होना चाहिए और 4.5 सेंटीमीटर हाइट हाइट होना चाहिए। और the photograph should be without, बिना कैप के होना चाहिए, बिना स्पेक्टिकल्स के होना चाहिए, यानी चश्मा के। और both ear should be visible, ठीक है, दोनों कान जब फोटो खिंचा रहे हो तो दोनों कान आपका दिख रहा होना चाहिए फोटोग्राफ में, ठीक है। The date of which photograph has been taken must be clearly printed on photograph. और देखिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट, जब आप फ़ोटो खिंचाइएगा ना तो उस पर डेट ऑफ फ़ोटो मेंशन होना चाहिए, किस डेट को खिंचाया गया। डीओपी करके मान लीजिए एग्जांपल आज आप लोगों ने खिंचाया, आज उनतीस तारीख है, उनतीस जन, तो डीओपी लिख के उनतीस जीरो एक दो हज़ार बाईस फोटोग्राफ पे लिखा होना चाहिए, ठीक है। एप्लीकेशन विथ ब्लर्ड फोटोग्राफ, यानी आपका चेहरा साफ नहीं आ रहा, ब्लर आ रहा, तो रिजेक्ट कर दिया जाएगा, ये साफ लिखा हुआ है, ठीक है। और अपलोडिंग सिग्नेचर, देखिए सिग्नेचर जेपीईजी फॉर्मेट में होना चाहिए, दस से बीस के बी के बीच में होना चाहिए। और इमेज डायमेंशन दिया है चार सेंटीमीटर विथ होना चाहिए, दो सेंटीमीटर हाइट होना चाहिए। और application with illegal signature will be rejected, illegal, ठीक है, यहाँ तक समझ आ गया। अब देखिए update of docu updating of documents, अब देखिए उसमें अपलोडिंग ऑफ डॉक्यूमेंट्स, क्या क्या डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड है तो देख लीजिए। Candidate is required to upload scanned copy of relevant document in PDF format in his, और देखिए नीचे क्या है, मैट्रिकुलेशन मतलब अपने एज के प्रूव के लिए, ठीक है, और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के लिए आप लोग क्या क्या दे सकते हैं, मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट और सीनियर सेकेंडरी एग्जामिनेशन सर्टिफिकेट, यानी ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट दे सकते हैं, ठीक है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के लिए ट्वेल्थ का, एज के लिए टेंथ का सर्टिफिकेट, कि आपकी एज कितनी हो रही है उसके लिए। अब चलिए नीचे देखते हैं और क्या है। देखिए लास्ट डेट तो मैंने आपको ऊपर ही में ही बता दिया, चार मार्च दो हज़ार बाईस पाँच पी एम, ठीक है। ये इस ये पॉइंट बोल रहा है कि आप लास्ट डेट का वेट मत कीजिए, सर्वर पे लोड है, हैवी लोड होता है, इसलिए आप जितना जल्दी हो सके फॉर्म फिलअप कर दीजिए, ठीक है। और ये सब वैसे ही है। अब चलिए अब एप्लीकेशन फ़ी के बारे में बात कर रहे हैं। एप्लीकेशन फ़ी कितना पे करना पड़ेगा, देखिए सौ रुपया है, ठीक है। और देखिए candidate belonging to S C S T ex serviceman eligible for reservation are exempted from payment of fee, यानी जो एससी कैंडिडेट हैं, एसटी कैंडिडेट है या एक्स सर्विसमैन है, उनको कोई फी नहीं पे करना है, जीरो फी पे करना है, ठीक है, कोई फी नहीं पे करना है, ठीक है। और fee can be paid only through net banking using debit और क्रेडिट कार्ड और UPI through cash in SBI branches getting SBI challan, ठीक है। एसबीआई चालान के थ्रू भी आप लोग फी पेमेंट कर सकते हैं।
यही आप लोग कोशिश कीजिएगा नेट बैंकिंग के थ्रू ही करने के लिए, काफ़ी सही होता है, ठीक है। ऑनलाइन फ़ी कब तक अपलोड कर सकते हैं, मतलब कब तक पे कर सकते हैं, तो चार मार्च 2022 साढ़े ग्यारह बजे तक आप लोग पे कर सकते हैं, ठीक है। इसमें ये ज़्यादा कुछ नहीं है, यही सब दिया हुआ है। अच्छा, और चलिए देखते हैं आगे और इम्पोर्टेंट क्या है जो आपको ध्यान रखना है। एडमिशन ऑफ एग्जामिनेशन वो तो वैसे ही है, ठीक है। देखिए रिक्रूटमेंट प्रोसेस, सबसे पहले फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट या फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा आपका। इसमें सारा चीज़ दिया हुआ है, आप लोग देख सकते हैं। और देखिए क्या होगा, देखिए फिजिकल स्टैंडर्ड इफिशियंसी टेस्ट में एक चीज़ आपको नोट करने वाली है कि आपको फाइव किलोमीटर, ठीक है, फाइव किलोमीटर रनिंग मांग रहा है कितने, चौबीस मिनट में, ठीक है। ये आपको कंपलसरी है, फाइव किलोमीटर रनिंग कितने मिनट में, चौबीस मिनट में, ठीक है। हाइट वाइट तो आपको बता दिए, चेस्ट बता दिए हैं, सारा कुछ तो ऊपर आपको बता दिए हैं। चलिए और देखते हैं क्या है अपडेट। दोस्तों अगर आप लोग मेरे चैनल से नहीं जुड़े हैं तो जुड़िए, काफ़ी डिटेल में आपको सारा कुछ इन्फॉर्मेशन दिया जाता है हर एक एग्जाम के बारे में। देखिए टेस्ट में क्या क्या होगा, C B T two, C B T जो होगा कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, उसमें क्या क्या पूछा जाएगा, तो जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग, ठीक है, जनरल नॉलेज एंड अवेयरनेस, ठीक है, एलिमेंट्री मैथमेटिक्स यानी अर्थमेटिक वगैरह आपसे पूछा जाएगा, और INGLISH या हिंदी, INGLISH या हिंदी कोई भी एक होगा, और वो पच्चीस क्वेश्चन होगा आपको, पच्चीस मिनट टोटल एक सौ बीस मिनट में आपको सौ, सौ क्वेश्चन सौ नंबर के होंगे, ठीक है। टाइम कितना होगा, टाइम ड्यूरेशन एक सौ बीस मिनट, ठीक है। एग्जाम के बारे में भी आपको पता लग गया। अब चलिए अब आगे देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट है कि नहीं। देखिए दोस्तों ये document verification and medical examination वो तो आपको बाद में होगा, ठीक है। अब दोस्तों कोई इम्पोर्टेंट ये सैंपल दिखा दिया है कैसे फिलअप करना है, देख लीजिए। New registration name, verify name, ठीक है, ऐसे ऐसे फिलअप करना, फादर्स नेम, क्या क्या इन्फॉर्मेशन मांगेगा, देखिए ये सैंपल बता दिया है कैसे फिलअप होगा, ठीक है। ये लोग आप, आप लोग देख लीजिएगा, इसका जो लिंक है CISF का, उसका मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा।
ठीक है, बाकी चीज़ वही है जो आपको ऊपर बताया कि फ़ोटो सिग्नेचर क्या होना चाहिए, सब चीज़ वही है। तो देखिए दोस्तों, अच्छा अपॉर्चुनिटी है आपके लिए, ठीक है, आप लोग ज़रूर इसके लिए अप्लाई करिए और कोशिश कीजिए जितना जल्दी से जल्दी हो सके आप लोग अप्लाई कर दें, क्योंकि बाद में सर्वर काफ़ी हैवी लोड पे चला जाता है और काफ़ी अच्छा अपॉर्चुनिटी है। आप अगर आपका फिजिकल स्टैंडर्ड यानी हाइट वगैरह मैच कर रहा तो आप लोग बिल्कुल भर दीजिए और तैयारी कर लीजिए, एकदम डेफिनेटली हो जाएगा, ठीक है। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, कोई भी अपडेट इसके रिलेटेड और नया कुछ भी आता है तो आपको सबसे पहले मेरे चैनल पर देखने को मिलेगा। चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं और याद रखिए चार मार्च तक लास्ट डेट है, फिर से बता देता हूँ, चार चार मार्च के पहले भरिए, चार मार्च तक लास्ट डेट है पाँच बजे तक, उसके बाद आप लोग अप्लाई नहीं कर सकते। तो चलिए दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन को दबा दीजिए और वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। जय हिंद, जय भारत।